एक बार बिहार के समस्तीपुर में जो पटेल मैदान है, वहाँ पर एक जनसभा चल रही थी। कई नेताओं ने अपने अपने भाषण दे दिए थे और अभी एक बड़े नेता का नाम बुलाना बाकी था। दरअसल संचालनकर्ता ने प्रदेश के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव का नाम बुलाया और जैसे ही उनका नाम बुलाया गया था, पूरा का पूरा मैदान तालियों से गूंज जाता है। लेकिन लालू प्रसाद यादव इधर उधर देखने लगते हैं। लोग समझ ही नहीं पा रहे थे कि उनका नाम बुलाया गया है, लेकिन वो मंच पर ना आकर इधर उधर क्यों देख रहे हैं। इसी बीच में समस्तीपुर के जो ज़िला अधिकारी होते हैं, फैज़ आलम, तुरंत ही वो दौड़ते हुए जाते हैं और लालू प्रसाद यादव के मुंह के सामने पीक दान लगाते हैं। लालू प्रसाद यादव के मुंह में कुछ था, उसको थूकना वो चाहते थे, कुल्ला करना चाहते थे, थूका भी और कुल्ला भी किया। अब इस दृश्य को न केवल वहाँ पर मौजूद नेता देख रहे हैं, बल्कि बहुत सारे अधिकारी भी देख रहे हैं और जनसभा में मौजूद जो दर्शक पब्लिक आई थी वो भी देख रही थी। यही बात मीडिया में जब प्रकाशित होती है तब पता चलता है कि आईएएस ऑफिसर और आईए आईपीएस ऑफिसर का क्या रुतबा है, क्या मामला है। उस दौर की कई कहानियाँ चर्चित होती हैं। आज की जो मैं कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये कहानी एक आईएएस अधिकारी की है जिसकी पत्नी के साथ एक दो नहीं बल्कि दो साल तक लगातार रेप होता रहा, बलात्कार होता रहा। और जब ये बात मीडिया के माध्यम से लोगों को पता चलती है तो ये बात आज भी सोशल मीडिया पर इस कदर तैरती है कि लोगों को लगता है कि वाकई लालू प्रसाद यादव का जो राज रहा है वो राज नहीं बल्कि जंगल राज रहा है। ये कहानी उसी की है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है सात सितंबर उन्नीस सौ पचानवे की बात है। समाज कल्याण बोर्ड का जो आ, क्वार्टर है, उस क्वार्टर के बराबर में एक और क्वार्टर है, वो भी समाज कल्याण विभाग के एक सचिव का है तो एक अध्यक्ष का है। अध्यक्ष के घर से एक फ़ोन पहुंचता है सचिव के पास, सचिव के घर में, और जब फ़ोन पहुंचता है तो बताया जाता है कि उनके नौकर की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है और आप उनकी कुछ मदद कर दीजिए। तो जो आईएएस ऑफिसर हैं, उनकी जो पत्नी है जिसका नाम होता है चंपा विश्वास, उम्र लगभग तीस साल के आसपास होती है। वो जैसे ही सूचना मिलती है, सूचना मिलने के बाद वो पड़ोस वाले घर में पहुंच जाती हैं, जो कि समाज कल्याण बोर्ड की जो अध्यक्ष हैं विधायक हेमलता यादव का ये क्वार्टर होता है। और वो जैसे घर में अंदर जाती हैं, अंदर जाने के बाद बताया जाता है कि कमरे के अंदर वो नौकर लेटा हुआ है, उसकी तबीयत ख़राब है। जैसे वो कमरे के अंदर पहुंचती हैं, आईएएस अधिकारी की पत्नी, तुरंत ही दरवाज़ा बंद कर लिया जाता है। अब यहाँ से इस महिला ने निकलने की कोशिश की, चीखने की कोशिश की, चिल्लाने की कोशिश की, लेकिन उसके निकलने, चीखने, चिल्लाने का कोई किसी पर असर असर नहीं हो रहा था। विधायक का बेटा होता है जिसका नाम बबलू उर्फ मृत्युंजय यादव होता है, वो ये सब अंदर मौजूद था और उसने उस महिला को बुरी नीयत से पकड़ लिया, दबोच लिया और उसके साथ वो ज़बरदस्ती करने लगा। महिला भी बचने की तमाम कोशिशें कर रही थी, लेकिन वो लड़का जिसकी उम्र लगभग सत्ताईस साल के आसपास होती है, उस आईएएस अधिकारी की पत्नी को उसके साथ वो बलात्कार जैसी घटना को अंजाम दे देता है। और जैसे ही वो इस घटना को अंजाम देता है, दरवाज़ा खुलता है, उसके बाद ये महिला जब यहाँ से जाने की फिराक में थी तो जाते जाते बाहर जो उसने देखा तो कई और नेता बाहर बैठे हुए थे, साथ ही विधायक भी बाहर बैठी हुई थी जो इस लड़के की माँ होती हैं। इस लड़के की माँ को भी पता चल जाता है कि अंदर कुछ ऐसा हुआ है जो शायद नहीं होना चाहिए था, लेकिन जैसे ही ये महिला अब चंपा विश्वास यहाँ से जा रही है, तभी विधायक कहती हैं कि जो तुम्हारे साथ हुआ है ये बात किसी और के पास तक नहीं जानी चाहिए, ये बात इसी चार दीवारी के अंदर कैद होकर रह जानी चाहिए, नहीं तो अंजाम सही नहीं होगा। मुझे जानकारी ये भी हुई है कि तुम्हारे कुछ फ़ोटोग्राफ्स भी लिए गए हैं, मुझे जानकारी ये भी हुई है कि तुम्हारी कुछ वीडियो भी उतारी गई हैं और ये वीडियो, ये फ़ोटोग्राफ्स पूरे समाज में सर्कुलेट कर दी जाएंगी, बांट दी जाएंगी, फिर तुम किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं बचोगी। इधर परिवार को धमकी मिली थी, उधर जो खुद की इज्जत थी वो पूरे बाजार में नीलाम करने की जो धमकी दी गई थी, वो महिला डर जाती है, घबरा जाती है और सीधे अपने क्वार्टर में पहुंच जाती है। समझ नहीं पा रही थी कि आज उसके साथ जो हुआ है वो ऐसा कैसे हो गया है। आईएएस ऑफिसर के जो होते हैं वो जितने भी प्रशासनिक अधिकारी होते हैं, सबसे मजबूत, सबसे ताकतवर पद होता है, उसी की पत्नी के साथ जब ऐसा होता है तो वाकई अपना आप में ये परेशान करने वाली बात थी। इस महिला ने किसी और से कुछ नहीं कहा, लेकिन ये पहली बार नहीं था, अब एक आदत सी बन गई थी। उस लड़के ने, जिसका नाम मृत्युंजय कुमार यादव होता है, वो कभी कभार वो घर में आया तो कभी उसने ज़बरदस्ती अपने पास बुलवा लिया। इसी तरह से वो रेप और बलात्कार जैसी घटनाओं को अंजाम देने लगता है और जब उसका मन करता था तब उस आईएएस अधिकारी की पत्नी के साथ अपना मुंह काला किया करता था। और ऐसे ही चलते चलते एक दिन वो महिला गर्भवती हो जाती है। जब उसका गर्भ ठहर जाता है, जब उसको ये पता चलता है कि गर्भ इसकी वजह से ठहरा है, तो उस महिला को वाकई बहुत परेशानी होती है। वो अपने मायके की तरफ यानी कि कोलकाता जाती है और गर्भपात करा के आ जाती है, साथ ही वो नसबंदी भी करा के आ जाती है। वो डर रही थी क्योंकि आए दिन इस तरह की घटनाएं उसके साथ हो रही हैं, कभी भविष्य में फिर वो गर्भवती होती है तो फिर से दिक्कतें उसके साथ बढ़ जाएंगी। और सामने वाला जो अपराधी था वो खूंखार किस्म का अपराधी होता चला जा रहा था। उस पर ना प्रशासन का खौफ था, ना उस पर पुलिस का खौफ था। उसको ये भी खौफ नहीं था कि जिसकी पत्नी के साथ वो ऐसा कर रहा है वो सबसे बड़े पद पर रहने वाले एक व्यक्ति की पत्नी है, फिर भी वो अपने काम को अंजाम दे रहा था। धीरे धीरे करके वक्त गुजरता है, जो भी इसमें विरोध कर रहा था, चाहे वो माँ हो, उसकी सास हो, वो विरोध कर रही थी तो उसके साथ भी ऐसे होता है। इस महिला की भतीजी अगर विरोध कर रही थी तो उसके साथ भी बलात्कार होता है। घर में काम करने वाली दो मेड होती हैं, नौकरानी होती हैं, उनको भी इस व्यक्ति की हीनियस, इस व्यक्ति की दरिंदगी का शिकार होना पड़ता है।
और एक दिन यही बात पता चल जाती है इस आईएएस ऑफिसर आईएएस ऑफिसर जिसका नाम होता है बीबी विश्वास। बीबी विश्वास ने जब ये बातें सुनी तो उसको यकीन ही नहीं हुआ, उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। अपनी पत्नी से पूछता है कि ये सब तुम कब से सहन कर रही थी? तब उसकी पत्नी बताती है कि ये पहली बार जो हुआ था सात सितंबर उन्नीस सौ पचानवे को हुआ था और धीरे धीरे करके जब वक्त आगे बढ़ रहा था तभी इसी बीच में इस अधिकारी ने पुलिस से मदद मांगी। पुलिस ने मुकदमा ही नहीं लिखा। उच्च अधिकारियों के पास जाते हैं तो उच्च अधिकारियों ने सुना ही नहीं। तभी वो एक दिन पहुंच जाते हैं प्रदेश के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के पास। ऐसा मीडिया रिपोर्ट्स कहती है कि जब ये मुख्यमंत्री के पास पहुंचते हैं और जाकर कहते हैं कि आपकी एक विधायक हैं जिनका नाम है हेमलता, उनका एक बेटा है जिसकी उम्र सत्ताईस साल के आसपास है, नाम है मृत्युंजय कुमार यादव, वो मेरी पत्नी के साथ लंबे समय से बलात्कार कर रहा है, रेप कर रहा है, आप मेरी मदद कर दीजिए। पुलिस इस मामले में कोई भी मदद नहीं कर रही है। जब वो लालू प्रसाद यादव से मदद की भीख मांग रहे थे, गुहार लगा रहे थे, तो बताते हैं कि लालू प्रसाद यादव कहते हैं जो हुआ है उसे भूल जाओ और केस करने से कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसी स्थिति में अब उन्होंने एक पत्र लिखा और पत्र लिखने के बाद जो राज्यपाल होते हैं सूबे के सुंदर सिंह भंडारी, उनको एक पत्र लिखा गया और पत्र लिखने के बाद उनसे मदद की गुहार लगाई जाती है। इसी बीच में जब मदद की गुहार लगाई जा रही थी, ये मामला फिर कहीं ना कहीं हाईलाइट भी होने लगता है और इसी रिपोर्ट को इंडिया टुडे बहुत ही प्रमुखता से प्रकाशित करता है। और जैसे ही ये रिपोर्ट मीडिया में आती है, प्रकाशित होती है, तो पूरे देश में कहीं ना कहीं बवाल मच जाता है, हड़कंप मच जाता है कि एक आईएएस अधिकारी की पत्नी के साथ लगभग दो साल से उन्नीस सौ पचानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे तक ऐसे ही चल रहा था। और ये जब मामला मीडिया में हाईलाइट होता है तो इसी बीच में जो विधानसभा के स्पीकर होते हैं तो वो कहीं ना कहीं इस विधायक हेमलता के बेटे की तरफदारी करने लगते हैं। कहते हैं कि मैं इस परिवार को बहुत अच्छे से जानता हूँ, भली भांति प्रकार से जानता हूँ, वो कभी ऐसा परिवार कर ही नहीं सकता है। तो ये बात कहीं ना कहीं और ज़्यादा ख़राब लगती है, बुरी लगती है। ये बात भी मीडिया में आने लगती है। इसके बाद विपक्ष के नेता होते हैं सुशील कुमार मोदी। सुशील कुमार मोदी तक जो ये बात पहुंचती है, वो विपक्ष के नेता होते हैं। पुरजोर तरीके से उन्होंने इस मामले को उठाया, मीडिया ने अपनी ईमानदारी से रिपोर्टिंग की और रिपोर्टिंग करने के बाद तब कहीं जाकर मुकदमा दर्ज होता है। और मुकदमा दर्ज होने के बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में ही इस आरोपी जिसका नाम बबलू उर्फ मृत्युंजय कुमार यादव होता है, उसकी गिरफ्तारी हो जाती है। अब जैसे ही बेटे की गिरफ्तारी होती है तो माँ यहाँ से भाग जाती है। माँ लगभग दो महीने तक इधर उधर भागती रही। आखिरकार पुलिस पर दबाव था और पुलिस ने इस विधायक को भी गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तार करने के बाद दोनों माँ और बेटे को जेल भेज दिया था। अब मामला ये कहीं ना कहीं कोर्ट में जाता है। कोर्ट में जाने के बाद कई साल तक ऐसे चलता रहता है और पाँच साल तक इन्हें ज़मानत नहीं मिलती इस लड़के को, मृत्युंजय कुमार को। उसकी माँ को तीन साल के बाद ज़मानत मिलती है और 2002 में लोअर कोर्ट का फैसला आता है। लोअर कोर्ट के फैसले में ये बताया जाता है कि जो बेटा है मृत्युंजय कुमार यादव, इसको 10 साल की कड़ी सज़ा सुनाई गई और माँ को तीन साल की सज़ा सुनाई गई थी। लेकिन माँ तीन साल की सज़ा पहले ही जेल में काट चुकी थी और बेटे की सज़ा पाँच साल के लगभग हो चुकी थी। फिर वो जेल चला जाता है और आठ साल के बाद ये मामला फिर हाई कोर्ट में जाता है, क्योंकि जो ये आरोपी पक्ष होता है मृत्युंजय कुमार यादव हाई कोर्ट की शरण लेता है और हाई कोर्ट पटना इस मामले में एकदम उलट फैसला सुना देती है। यानी कि इस मामले को वो कहीं ना कहीं झूठा करार देते हैं, कहते हैं कि ऐसा मामला था तो आपने दो साल तक इस बात को क्यों छुपा के रखा। फिर ये कहीं ना कहीं केस पूरी तरह से रफा दफा कर दिया जाता है और एक दलील दी जाती है कि दो साल तक आप शांत क्यों रहे, आपने आवाज़ क्यों नहीं उठाई थी और आपने गर्भपात करा लिया, गर्भपात आपको नहीं कराना चाहिए था और आपने नसबंदी भी करा ली, आपको नसबंदी भी नहीं करानी चाहिए थी। आपकी पुलिस नहीं सुन रही थी, आपके अधिकारी नहीं सुन रहे थे, तो आपको कोर्ट की शरण लेनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए था। कुल मिलाकर वो अपराधी, वो आरोपी जे सलाखों से बाहर चला जाता है, अलग चला जाता है, लेकिन इस परिवार की मुसीबतें कम नहीं हो रही थी। आईएएस अधिकारी बीबी विश्वास को बिहार छोड़कर सीधा दिल्ली आना पड़ता है और दिल्ली में जब रहने लगते हैं तो यहाँ भी उनको राहत नहीं मिलती। इसके बाद वापस उन्हें जाना पड़ता है बिहार की तरफ, लेकिन बिहार और झारखंड जब अलग होते हैं तो झारखंड में उनको नौकरी दी जाती है, उनका कैडर होता है और वहीं पर वो अपनी नौकरी करने लगते हैं। कुछ समय तक तो नौकरी करते हैं, लेकिन अचानक ही बीमारी के चलते या जैसे भी या टेंशन में उनकी मौत हो जाती है, वो मर जाते हैं और परिवार के बाकी लोग जो होते हैं, बाकी के बाकी सब लोग, ये यहाँ से उनकी पत्नी चंपा विश्वास कलकत्ता में जाकर शिफ्ट हो जाती हैं और एक गुमनाम ज़िंदगी जीने लगती हैं और ऐसे ही अपनी गुजर बसर करने लगती हैं। जब ये बात सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों को पता चलती है कि लालू प्रसाद यादव के कार्यकाल में कुछ इस तरह के जंगल राज भी हुए हैं, तो वाकई लोगों को हैरानी होती है। लोगों बाकी चिंता हो में पड़ जाते हैं कि एक आईएएस अधिकारी की पत्नी ही अगर अपना आप को सुरक्षित नहीं कर पाई तो कौन सुरक्षित कर पाएगा। इसमें एक मामला और सामने आता है, बताया ये भी जाता है कि चंपा विश्वास जो है उन्हें कहीं ना कहीं मृत्युंजय कुमार यादव से मोहब्बत हो गई थी, इश्क हो गया था, प्यार हो गया था। हालांकि अगर ये बात थी तो पुलिस को ये भी रिपोर्ट अपनी देनी चाहिए थी, लेकिन पुलिस ने अपनी रिपोर्ट नहीं दी। इसमें यह भी बताया जाता है कि चंपा विश्वास ने कहीं ना कहीं मृत्युंजय कुमार यादव से शादी को लेकर दबाव बनाया था, प्रेशर बनाया था। इसीलिए इस मामले में बहुत सारी खिचड़ी पक जाती है। यदि पुलिस के पास मामला पहुंचा था और पुलिस ने इसमें ईमानदारी से अपनी रिपोर्ट लगाई होती या पुलिस ने अपने ईमानदारी से काम किया होता तो इसमें सही बात निकल के सामने आ जाती। हालांकि मीडिया में भी तरह तरह की बातें चलती रहती हैं। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। और जाते जाते आज आयशा हैं, डॉक्टर संजीत खटाना हैं सोहाना से, साहिबा हैं, प्रभुलाल मेघवाल हैं, राकेश कुमार चुरू से हैं। आज इन सभी का जन्मदिन है। इन सभी को जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। साहिद साथ ही कुछ लोगों ने नाम लेने की अपील की थी, इसमें मोहम्मद नदीम हैं, हरवेश कश्यप हैं, राशिद अहमद, शिवा यादव, मोहित कुमार, शिवचरण लाल, बाकाराम खोच, मोनू बाबू, पूनम, रवीश गुज्जर, शाहिद हसन आज़मी, ठाकुर प्रशांत सिंह, गणेश कुमार, मोहम्मद जाहिद, रियाजुद्दीन अली, नासिर खान, इन लोगों ने नाम नाम लेने की अपील की थी। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।